Hello everyone, good morning. आज के इस क्लास में हम हिंदी अनिवार्य का एक पेपर करेंगे जिसमें आपको चारों खंड मिलेंगे, खंड अ, ब, स और द। तो आइए करते हैं शुरू। परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न उत्तर। सबसे पहले खंड अ, इसमें एक अपठित गद्यांश है। इस गद्यांश को पढ़ करके उसके नीचे जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिए हुए हैं उनका उत्तर आपको देना है। ये जो गद्यांश है इसको पढ़ने से पहले इसके नीचे दिए हुए प्रश्नों को ध्यान से जरूर पढ़ लेना। पहले प्रश्न पढ़ लें और उसके बाद में गद्यांश पढ़ेंगे तो पहली बार में ही हमें कुछ प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा, हमें दो बार तीन बार पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो यहाँ देखिए प्रश्न दिए हुए, इनको आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आइए करते हैं सबसे पहले प्रश्न पढ़ करके और उसके बाद में हम गद्यांश पढ़ेंगे। तो मैं एक बार पढ़ लेता हूँ। कार्य कुशलता का पहला अंग तो यह है कि हम अपने कार्य को समय से निर्धारित कर उसे अच्छी तरह जानें। एक बात और बता दूं मैं यहाँ पर कि गद्यांश की लगभग पहली पंक्ति में आपको उसका शीर्षक मिल जाएगा। एक प्रश्न शीर्षक से पूछा जाता है कि उपयुक्त गद्यांश का शीर्षक लिखिए, तो ध्यान रखिएगा जो पहली पंक्ति है उस पहली पंक्ति में ही आपको इसका जो शीर्षक होता है वो मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं। हम अधिक हम लोगों में अधिकतर लोग कार्य उठा तो लेते हैं पर उसे अच्छी तरह जानते नहीं और न जानने का यत्न ही करते हैं। आगे लिखा हुआ है कि जब सफलता नहीं मिलती तो अपने को दोष न देकर हम दूसरे को दोष देते हैं और बार-बार कार्य बदलते हुए बड़े संताप में जीवन व्यतीत करते हैं, बड़े दुख से हम जीवन व्यतीत करते हैं। छोटे बड़े सभी कामों में यह देखा जाता है। हम लोगों में से अधिकतर लोग जो काम करते हैं उनमें पूरे तौर पर योग्यता और निपुणता प्राप्त करने का यत्न नहीं करते। इससे हमारा काम पूरा नहीं होता और हमारे हाथ से सब काम निकलते जाने का यही कारण है कि दूसरे लोग उसी काम को ज़्यादा अच्छी तरह करते हैं और हम स्वयं उनके काम को अपने काम से ज़्यादा पसंद करने लगते हैं। यदि हम लोग अपने अपने काम के एक एक अंग को अच्छी तरह समझें और उसमें प्रवीण होने का सदा ख्याल रखें तो हम अपनी और अपने काम दोनों की बहुत कुछ वृद्धि और उन्नति कर सकते हैं। कार्य कुशलता छोटे और बड़े का भेद नहीं जानती। जो लोग कार्य कुशल जो कार्य कुशल होगा वह आरंभ में कितना ही छोटा क्यों न हो अवश्य उन्नति करेगा, और जो कार्यकुशल नहीं होगा वह आरंभ में चाहे कितना ही बड़ा क्यों न हो वह अवश्य गिरेगा। इस कारण कार्य कुशलता का प्रधान प्रधान अंग परिश्रम है। तो हमने पढ़ लिया, आइए करते हैं प्रश्न उत्तर। पहला है, कार्य कुशलता का पहला अंग है कार्य का। कार्य का क्या होना है? सोच समझकर निर्धारित करना, सभी बातों की जानकारी करना, समय से निर्धारित एवं उसकी गहरी समझ, गहरी जानकारी, और फिर है समय पर समापन। तो कार्य कुशलता का पहला अंग है समय से निर्धारण एवं उसकी गहरी समझ। कार्य कुशलता का पहला अंग तो यह है कि हम अपने कार्य को समय से निर्धारित करें और उसे अच्छी तरह से जानें। ठीक है, तो ये पहला इसका ऑप्शन रहेगा राइट सा, समय से निर्धारित और उसकी गहरी समझ। दूसरा प्रश्न है दूसरा प्रश्न है किसी कार्य में असफल हो जाने पर अधिकतर लोग क्या करते हैं? दूसरों को दोष देते हैं और अपने कार्य को बार-बार बदलते हैं, निराश होकर कार्य को छोड़ देते हैं, काम छोड़कर दूसरा कार्य करने लगते हैं, या फिर असफल होकर बैठ जाते हैं। तो इसका सही उत्तर रहेगा ऑप्शन अ, दूसरों को दोष देते हैं और बार-बार अपना कार्य बदलते रहते हैं। आगे बढ़ते हैं, तीसरा प्रश्न है, अधिकतर लोग अपने कार्य में असफल क्यों हो जाते हैं? क्या कारण है? ऑप्शन आ है, वे काम को कठिन समझकर छोड़ देते हैं, स्वयं को उस कार्य को करने के योग्य नहीं पाते, वे पूरे उत्साह से कार्य को नहीं करते, या फिर ऑप्शन the है, उन्हें कार्य में पूर्ण योग्यता निपुणता प्राप्त नहीं होती। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन the, उन्हें कार्य में पूर्ण योग्यता निपुणता प्राप्त नहीं होती। अगर आपको ये प्रश्नों के उत्तर समझ में नहीं आ रहे हैं तो इस गद्यांश को एक बार वापस पढ़ लीजिएगा, आपको सारे प्रश्नों का उत्तर समझ में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है संताप शब्द का समानार्थक क्या है? मतलब जब कार्य असफल हो जाता तो लिखा ना हम पूरा जीवन संताप में जीते हैं, तो संताप का मतलब क्या है? संघर्ष, संतोष, दुख या गर्मी। तो इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन स, संताप का मतलब होता है दुख, यानी हम जीवन में दुख पूर्ण जो है वो हम जीवन जीते हैं। नेक्स्ट है, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक होगा। क्या होगा? मैंने आपको बताया था पहली पहली पंक्ति में मिलेगा शीर्षक। तो कार्य का महत्व, कौशलता, परिस-, कार्यकुशलता या परिश्रम। तो कार्यकुशलता पहली पहली पंक्ति में आपको मिल जाएगा कार्यकुशलता, ऑप्शन स इसका सही है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है, कार्यकुशलता किसका भेद नहीं जानती? ऑप्शन एक छोटे और बड़े का, पतन और उत्थान का, उन्नति और अवनति का, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कार्यकुशलता छोटे और बड़े का भेद नहीं जानती, सही उत्तर है इसका ऑप्शन अ। अब हमें एक अपठित पद्यांश को करना है, ध्यानपूर्वक पढ़ करके वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। आइए पढ़ते हैं। सामने कोहरा घना है और मैं सूरज नहीं हूँ, क्या इसी एहसास में जीऊं या जैसा भी हूँ नन्ना सा एक दिया तो हूँ, क्यों ना उसी की उजास में जीऊं। हर आने वाला क्षण कम से कम मैं उनमें तो नहीं जो चांद दिल के बुझाए बैठे हैं, हर रात को अमावस बनाए बैठे हैं।
मुझे यही कहता है अरे भाई तुम सूरज तो नहीं हो, और मैं कहता हूँ न सही सूरज, मैं एक नन्ना दिया तो हूँ, जितनी भी है लो मुझ में उसे लेकर जिया तो हूँ, उड़ते फिर रहे थे जुगनू आंगन में, उन्हें भी मुट्ठियों में दबाए बैठे हैं। आइए करते हैं, सामने कोहरा घना है, रेखांकित शब्द का तात्पर्य क्या है? धुंध, अंधेरा, अंधकार या फिर हताशा, निराशा। तो ऑप्शन सही है इसका द, हताशा, निराशा। सामने कोहरा घना है मतलब हता, मन हताश था, निराश था, लेकिन इसके बावजूद भी क्या बैठे रहना चाहिए? ऑप्शन द इसका सही है। नेक्स्ट है, काव्यांश में छिपा संदेश है, क्या संदेश है? ऑप्शन एक है दीपक की सूरज को चुनौती, ऑप्शन दो है दीपक का जलना, ऑप्शन स है प्रकाश फैलाना और ऑप्शन द है शक्ति भर जीवन जीने का। तो सही उत्तर है शक्ति भर जीवन जीने का। कवि कह रहा है कि हम भले ही सूरज ना हो लेकिन एक नन्ना दिया तो है, तो हमारी जितनी सामर्थ्य है, दीपक की जितनी सामर्थ्य है उसी से दीपक जलता है, तो हमारी जितनी भी सामर्थ्य है उससे हम अपना जीवन जीते रहें। तो शक्ति भर जीवन जीने का संदेश यहाँ पर कवि दे रहा है। नेक्स्ट है, दीपक और अमावस यहाँ पर प्रतीक है दिए और अमावस्या के, अंधेरे और प्रकाश के, वस्तु और तिथि के, आशा और गहन निराशा के। तो दीपक आशा का प्रतीक है, अमावस जो कि अंधेरा है वो निराशा का प्रतीक है। तो इसका सही आंसर है द आशा और निराशा के। नेक्स्ट प्रश्न है, हर रात अमावस बनाए बैठे हैं, रेखांकित शब्द तद्भव है। अमावस शब्द जो है ये तद्भव है, इसका तत्सम रूप क्या होगा? मावस, अमावस्या, पूर्णिमा या फिर गहन अंधेरी रात। तो अमावस्या है ना, इसका तत्सम रूप है अमावस्या। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, उपर्युक्त काव्यांश का उचित शीर्षक निम्न विकल्पों में से चुनिए। ऑप्शन अ घना कोहरा, ऑप्शन ब है सर्वशक्ति संपन्नता, ऑप्शन स निराशा, ऑप्शन द दीपक की जिजीविषा। तो सही उत्तर रहेगा यहाँ पर दीपक की जिजीविषा। जिजीविषा का मतलब होता है जीवन जीने की इच्छा। तो दीपक की जीवन जीने की इच्छा से हमें प्रेरणा मिलती है कि हमारे हमारे पास जो भी सामर्थ्य है, जो शक्ति है, हम जैसे भी हैं उसी रूप में हम भरपूर जीवन जिए, हम जीवन का आनंद लें। नेक्स्ट प्रश्न है, पूर्णिमा का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? चतुर्थी, ऑप्शन ब पूर्णता, ऑप्शन स अमावस एंड ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। तो पूर्णिमा का विपरीत होगा अमावस, ऑप्शन स इसका सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला प्रश्न है, हिंदी भाषा के परिवार में लगभग बोलियां सम्मिलित हैं। हिंदी भाषा के परिवार में लगभग पंद्रह बोलियां सम्मिलित हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, पंजाबी भाषा लिपि में लिखी जाती है, किस लिपि में लिखी जाती है? तो पंजाबी भाषा गुरुमुखी लिपि में लिखी जाती है।
हालांकि ये प्रश्न हम एक बार पहले कर चुके हैं, लेकिन आज इसके आपको जो रिटर्न आंसर है वो सब मिल जाएंगे। नेक्स्ट है, जीवन में मनुष्य को अनेक पर्वत पार करने पड़ते हैं, वाक्य में शब्द शक्ति है। मनुष्य को अनेक जी, जीवन में मनुष्य को अनेक पर्वत पार का पार करने पड़ते हैं। यहाँ पर पर्वत से तात्पर्य व्यक्ति को अनेक मुसीबतों का सामना करना पड़ता है, तो यहाँ पर लक्षणा शब्द शक्ति है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, जब किसी विशेष प्रयोजन से लक्षणा शब्द शक्ति का प्रयोग होता है तो वहां पर कौन सी लक्षणा होती है? तो किस क्यों चूंकि विशेष प्रयोजन है इसीलिए यहाँ पर होगा प्रयोजनवती लक्षणा। ठीक है, प्रयोजनवती लक्षणा। आगे है, मंगन को देखी पट देत बार बार है, काव्य पंक्ति में अलंकार यहाँ पर श्लेष अलंकार है। ठीक है, मंगन को देखी पट देत बार बार श्लेष अलंकार है। नेक्स्ट है, शून्यो कहूँ तरु अरक ते अरक समान उदोत, पंक्ति में अरक शब्द की आवृत्ति हुई है, दोनों बार अर्थ अलग अलग है, अतः यहाँ पर यमक अलंकार है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित अति लघुत्तरात्मक प्रश्न का उत्तर एक पंक्ति में देना है। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों का उत्तर लिखिए। तो कोरम, कोरम का मतलब होता है गणपूर्ति और पैक्ट का मतलब होता है समझौता। आगे लिखा हुआ है, प्रेक्षक शब्द के लिए पारिभाषिक शब्द लिखिए, तो इसके लिए शब्द आएगा ऑब्जर्वर। नेक्स्ट, संसार में अति प्रामाणिक सत्य क्या है? सीरीज पाठ, सीरीज के फूल पाठ के संदर्भ में बताइए कि संसार के अति प्रामाणिक सत्य क्या है। तो ये जो पाठ है इसमें लिखा हुआ है कि वृद्धावस्था और मृत्यु जगत के दो अति प्रामाणिक और परिचित सत्य हैं। दूसरा प्रश्न है, आलेख में किसी विषय का वर्णन कैसे किया जाता है? आप लिखेंगे, आलेख में किसी विषय का विषयानुकूल भाषा में क्रमबद्ध वर्णन और विश्लेषण होता है। पांचवा प्रश्न है, जूझ के लेखक के मन में कवियों के प्रति क्या धारणा बन गई? तो जो जूझ पाठ है उसमें लेखक के मन में कवियों के बारे में यह धारणा बन गई कि कवि भी हमारी तरह हाड़ मांस और लोभ मोह का मनुष्य होता है। इससे लेखक के मन में यह बात बैठ गई कि वह भी कवि बन सकता है। नेक्स्ट छठा प्रश्न है, क्या यह बेटर नहीं रहता कि किसंदा की तरह घर गृहस्थी का बवाल ही न पाला होता और लाइफ कम्युनिटी के लिए डेडिकेट कर दी होती? यशोधर बाबू के इस विचार से उनकी किस मनोदशा का पता चलता है? तो लिखेंगे कि यशोधर बाबू के इस विचार से पता चलता है कि वह अपनी गृहस्थी से प्रसन्न और संतुष्ट नहीं है। अपने बच्चों और पत्नी के उपेक्षापूर्ण व्यवहार से वह मन ही मन दुखी रहते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न है, लेखक के दादा यानी उसके पिता की प्रवृत्ति कैसी थी? लिखना है कि लेखक के दादा की प्रवृत्ति गुस्सेल, हिंसक और झगड़ालू थी। नेक्स्ट है, यशोधर बाबू किशन दा को अपने घर में जगह क्यों नहीं दे पाए? लिखेंगे आप कि यशोधर बाबू अपने परिवार सहित सरकारी क्वार्टर में रहते थे, अतः किशन दा को वहां ठहराने की उनकी न ठहराने की उनकी मजबूरी थी। उनके पास सिर्फ दो ही कमरे थे। आगे लिखना है कि जिस शरारती लड़के ने लेखक के सिर से गमछा छीना था उसका क्या नाम था? जूझ कहानी के पाठ के आधार पर उत्तर देना है। तो जिस शरारती लड़के ने लेखक के सिर से गमछा गमछा छीना था उसका नाम चौहान था। आगे बढ़ते हैं, दसवां प्रश्न है, महादेवी वर्मा की किन्हीं दो रचनाओं के नाम लिखिए। तो आपको लिखना है अतीत के चलचित्र श्रृंखला की कड़ियां, इस प्रकार आप लिख दीजिए। और भी कई सारी इनकी रचनाएं हैं। नेक्स्ट, आलोक धनवा का जन्म कब और कहां पर हुआ था? तो आपको लिखना है आलोक धनवा का जन्म जो है ये 1948 में बिहार राज्य के मुंगेर में हुआ था। तो ये सेक्शन अ हमने कंप्लीट किया और अब हम करेंगे सेक्शन ब, खंड ब करेंगे। आइए देखते हैं, अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों का उत्तर आपको अधिकतम 40 शब्दों में देना है। चौथा प्रश्न, भारत में इंटरनेट पत्रकारिता का आरंभ किस प्रकार हुआ, संक्षेप में लिखिए। लिखेंगे कि भारत में इंटरनेट पत्रका इंटरनेट पत्रकारिता का पहला दौर उन्नीस सौ तिरानवे से शुरू हुआ, दूसरा दौर 2003 से शुरू हुआ। पहले दौर में भारत में भी प्रयोग हुए, डॉट कॉम का तूफान आया और शीघ्र ही चला गया। अंत में वे ही टीके रह पाए जो मीडिया उद्योग में पहले से ही थे। रेडिफ भारत की पहली साइट है जो गंभीरता से इंटरनेट पत्रकारिता कर रही है। नेक्स्ट पांचवा प्रश्न, श्रोता या पाठकों को बांधकर रखने की दृष्टि से प्रिंट मीडिया, रेडियो और टीवी में सबसे सशक्त माध्यम कौन सा है और क्यों है, आपको बताना है। तो लिखेंगे कि श्रोताओं या पाठकों को बांधकर रखने की दृष्टि से सबसे शक्तिशाली माध्यम टीवी है। अब टीवी क्यों है, इसका कारण बताना है कि टीवी में कोई घटना चित्र सहित दिखाई जाती है, उसके बारे में बताया जाता है और इसकी सत्यता की पुष्टि प्रत्यक्षदर्शियों को दिखा करके और उनकी बातों को सुना करके की जाती है, इसलिए ये माध्यम जो है वो सबसे सशक्त माध्यम माना जाता है। छठा प्रश्न है, मोबाइल फोन वरदान या अभिशाप, इस पर एक आलेख लिखिए। लिखेंगे मोबाइल एक उपयोगी यंत्र है, अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने तथा उसकी बात सुनने में यह यंत्र हमारी सहायता करता है। अत्यंत छोटा और कम भार का होने के कारण इसको अपने पास रखना और एक स्थान से दूसरे स्थान तक लाना ले जाना बहुत आसान है। यह संचार क्रांति का युग है। इस क्रांति में मोबाइल का बड़ा योगदान है। मोबाइल के अनेक लाभों को देखते हुए यह एक वरदान ही कहा जाएगा, किंतु इसका दुरुपयोग करने से यह अभिशाप भी बन जाता है। तो ये दोनों तरफ से आपको लिखना है।
सातवां प्रश्न, स्लेट पर या लाल खड़िया चाक मल दी है किसी ने, उषा कविता की यह पंक्ति बाल मनोविज्ञान पर प्रकाश डालती है, कैसे समझाइए। लिखेंगे कि पहले बच्चों की शिक्षा देने के लिए स्लेट का प्रयोग होता था, उस पर खड़िया से बनी चाक बत्ती का बत्ती द्वारा अक्सर लिखे जाते थे। बच्चे कभी खेल खेल में स्लेट पर लिखते और मिटाते थे। उषा कविता की इस पंक्ति का संबंध बच्चों से होने के कारण हम कह सकते हैं कि यह बाल मनोविज्ञान पर प्रकाश डालती है। नेक्स्ट आठवां प्रश्न है, पर्दे पर वक्त की कीमत है, यह कहकर कवि रघुवीर सहाय ने पूरे साक्षात्कार के प्रति अपना नजरिया किस रूप में रखा है। लिखेंगे कि साक्षात्कार में न विकलांग अपनी पीड़ा बताता है और न रोता है, न दर्शक ही आंसू बहाते हैं। उद्घोषक अपने उद्देश्य में सफल नहीं होता है तो कार्यक्रम समाप्त करने को कह देता है। दूरदर्शन पर समय की कीमत है, प्राप्त धन के अनुरूप ही दूरदर्शन पर समय दिया जाता है। कवि ने इस प्रवृत्ति पर व्यंग्य किया है और उसे निंदनीय माना है। नौवां प्रश्न है, भक्तिन पाठ के आधार पर भक्तिन की चरित्रगत विशेषताओं विशेषता का वर्णन कीजिए। लिखेंगे कि भक्तिन के चरित्र की प्रमुख विशेषता उसका सेवा भाव और स्नेह है। वह एक स्नेही अभिभाविका थी। महादेवी भी उनको सेविका नहीं मानती। वह महादेवी से अत्यंत स्नेह करती थी और सदा उनका हित चाहती थी। वह जेल जाने से डरती थी, परंतु महादेवी के साथ जेल जाने को भी तैयार हो गई। वह एक पल भी उनका साथ नहीं छोड़ना चाहती थी। और नेक्स्ट दसवां प्रश्न है, बाजारूपन से क्या तात्पर्य है? किस प्रकार के व्यक्ति बाजार को सार्थकता प्रदान करते हैं अथवा बाजार की सार्थकता किसमें है? लिखेंगे कि बाजारूपन का तात्पर्य है बाजार नामक संस्था को भ्रष्ट करना। बाजार का लक्ष्य क्या होता है? बाजार का लक्ष्य है मनुष्य की आवश्यकताओं की पूर्ति कर, करना होता है। जो व्यक्ति अपनी जरूरत में भली भांति जरूरत को के बारे में भली भांति जानता है और उसकी पूर्ति बाजार से करता है, वह बाजार को सार्थकता प्रदान करता है। लोगों की आवश्यकता को पूरा करना ही बाजार की सार्थकता है। और नेक्स्ट प्रश्न है ग्यारहवां, किशनदा कहा करते थे कि आना सब कुछ चाहिए, सीखना हर किसी हर एक की बात ठहरी, लेकिन अपनी छोड़नी नहीं हुई। किशनदा के इस विचार को स्पष्ट कीजिए, क्या यशोधर बाबू ने अपने जीवन में इसे अपनाया? आइए देखते हैं। किशनदा यशोधर बाबू के आदर्श थे। उनका कहना था कि मनुष्य को सब कुछ आना चाहिए, उसे दूसरी संस्कृतियों को भी जानना चाहिए, उसे अंग्रेजी सभ्यता और रहन सहन का तरीका भी आना चाहिए। दूसरों की बातें सीखना अच्छा गुण है, किंतु विदेशी सभ्यता के फेर में पड़कर अपनी सभ्यता को छोड़ना अच्छी बात नहीं है।
ऐसा कदापि न करना चाहिए। यशोधर बाबू ने किशन दा के विचार को अपने जीवन में सफलतापूर्वक अपनाया था। और अंतिम प्रश्न है, पाठशाला भेजने के लिए लेखक के दादा ने उससे क्या-क्या वचन लिए थे? हम लिखेंगे कि लेखक के दादा ने कहा, सवेरे स्कूल जाते समय बस्ता लेकर ही खेत पर जाएगा और आते समय छुट्टी होते ही बस्ता घर पर रखकर सीधा खेत आ जाएगा और घंटे भर तक ढोरों को चराएगा, पशुओं को चराएगा। यदि कभी खेत पर ज़्यादा काम निकल आए तो उस दिन पाठशाला जाने से छुट्टी लेनी होगी। इन शर्तों के बाद ही स्कूल जाने की उसे अनुमति दी गई थी। तो ये हमने खंड ब किया, खंड अ और खंड ब हमने कंप्लीट किए हैं और चूंकि वीडियो लंबा ना हो जाए इसके लिए हमने बाकी इसके जो खंड स और खंड द हैं वो अगले वीडियो में आपको प्रोवाइड कराएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।